हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको manual therapy की एक टेक्निक बताने जा रहा हूं, जिस टेक्निक का यूज हम लोग अपने osteoarthritis के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए करते हैं। दोस्तों, osteoarthritis की समस्या के अंदर हमारे घुटने का अंदर की तरफ का जो ज्वाइंट होता है वो धीरे-धीरे पास आना शुरू हो जाता है, मिडिल ज्वाइंट लाइन का स्पेस रिड्यूस हो जाता है, जो कि क्लियरली हमें एक्सरे में भी नजर आता है। इस स्पेस के रिड्यूस होने के कारण पेशेंट को लगातार अपने maniscus पे और कार्टिलेज पे प्रेशर बना रहता है और चलने, बैठने या फिर सीढ़ियां चढ़ने के अंदर उसे काफ़ी ज़्यादा तेज़ दर्द का सामना करना पड़ता है। जब भी ऐसे पेशेंट हमारे क्लिनिक पर आते हैं तो इनिशियल मोडेलिटीज़ का ट्रीटमेंट देने के बाद में, पेन और स्वेलिंग को कम करने के बाद में, इस स्पेस को वापस इंक्रीज करने के लिए हम लोग इस मैनुअल टेक्निक का यूज़ करते हैं। ये काफ़ी ही इफेक्टिव टेक्निक है और इससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। तो आज के इस वीडियो के अंदर यही टेक्निक मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।
तो दोस्तों, नी गैप को बढ़ाने के लिए आपको पेशेंट के घुटने की तरफ आना है और मिडिल जॉइंट लाइन को फील करना है। उसके जस्ट आपको एक इंच नीचे अपने राइट हैंड को रखना है और दूसरे हाथ को बाहर की तरफ रखना है। फिर आपको अपने राइट हैंड से यानी कि अंदर से बाहर की तरफ प्रेशर देना है आपको राइट वाले अपने हैंड से, और जो लेफ्ट हैंड है उससे बस सिर्फ स्टेबलाइज करना है आपको अपनी फीमर बोन को। और इसके बाद में पाँच से दस रिपीटेशन आपको लेने हैं। इससे आपके पेशेंट का जो मिडिल साइड का स्पेस कम रहता है, जो प्रेशर में रहता है, वो रिलीज़ होता है। साथ ही पेशेंट को इंस्टेंट रिलीफ मिलता है उसके नी पेन के अंदर। इस टेक्निक को आप दिन में दो बार रिपीट कर सकते हैं और इस टेक्निक को करने से पहले आप गर्म पानी का सेक कर सकते हैं अपने घुटने पर, जिससे कि आपको इस टेक्निक को करने में कोई पेन ना हो। एक चीज़ का ध्यान बिल्कुल रखें, इस मोबिलाइजेशन में पेशेंट को बिल्कुल भी पेन नहीं होना चाहिए। वही हमारी जो दूसरी टेक्निक है ये है रोटेशन ग्लाइड। इसे करने के लिए पेशेंट की आपको टीबिया बोन के ऊपर हाथ रखना है और उसे बाहर की तरफ रोटेट करना है, यानी आपको उस तरफ घुमाना है और फिर पेशेंट के पैर को मोड़ना है और सीधा करना है। ये टेक्निक पेशेंट की स्टिफ नी को रिलीज़ करने में भी काफ़ी हेल्पफुल है। साथ में maniscus के पेन के अंदर और जो osteoarthritis का पेन होता है उन दोनों के ही अंदर ये टेक्निक काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होती है। इस एक्सरसाइज को, इस टेक्निक को आप कर सकते हैं। इन दोनों टेक्निक्स को करने के बाद पेशेंट को काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा अपने घुटने के दर्द के अंदर। अगर रेगुलर बेसिस पे आप करेंगे तो आपका जो knee joint का जो गैप है वो भी धीरे धीरे करेक्ट होता हुआ आपको नज़र आएगा। इसके बाद में आपको कुछ एक्सरसाइजेज और करनी है। तो एक्सरसाइज को साथ में रखेंगे तो आपकी नी की स्ट्रेंथ बनी रहेगी और जो आपने मोबिलाइजेशन ग्लाइड दी है उससे भी आपको काफ़ी अच्छा इफेक्ट मिलेगा। एक्सरसाइज करने से आपकी मसल स्ट्रॉन्ग रहेगी और गैप को मेंटेन रखने में काफ़ी हेल्प करेगी। इस एक्सरसाइज का पूरा डिटेल वीडियो हमने बना रखा है। ये शॉर्ट क्लिप हमने आपको बताई है कि हम इसमें कौन-कौन सी एक्सरसाइजेस करते हैं। इसका पूरा डिटेल वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। आप हमारे चैनल पे जा सकते हैं और नी गैप एक्सरसाइज के नाम से ये वीडियो आपको मिलेगा, वहाँ जाकर इसे पूरा आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।